Hello friends, Aashi Stitching में आपका स्वागत है। आज मैं नेट का ब्लाउज है, इसका मैं बैक नेक डिजाइन बनाना बताऊंगी, बहुत ही फिनिशिंग के साथ और बहुत ही आसान तरीके से। तो ये देखिए, यहाँ मैं ये जो शेप बनाई हूँ, इसी शेप में मैं नेक का मैं डिजाइन रखूँगी। तो सबसे पहले इसको मैं डार्क कर ले रही हूँ, इस तरह से देखिए, ऐसे मैं इस डिज़ाइन के शेप को मैं डार्क कर ली हूँ। और यहाँ मैं अस्तर वाले कपड़े की मैं कटिंग कर ली हूँ और मेन कपड़े की भी मैं कटिंग कर ली हूँ। तो सबसे पहले इसका मैं मेजरमेंट बता दे रही हूँ। इसकी लंबाई मैं ली हूँ 15.5 इंच, शोल्डर है 5.5 इंच और आर्म होल है 6 इंच। ऊपर से मैं हाफ इंच डाउन की हूँ और आर्म होल की गोलाई का शेप मैं 1.5 इंच पर ऐसे निशान लगा के फिर मैं गोलाई का शेप दी हूँ। और 36 साइज का ब्लाउज है तो उसका चौथा भाग 9 इंच और 2 इंच मैं मार्जिन के लिए रखी हूँ। नीचे भी कमर का चौथा भाग है और 2 इंच मैं सिलाई के लिए रखी हूँ। अब ये देखिए, ये जो है मेरा ब्लाउज का कपड़ा, ये नेट वाला है, तो इसकी भी मैं कटिंग कर ली हूँ। देखिए इस तरह से इसमें का जो एक्स्ट्रा धागा है उसको कटिंग करके मैं निकाल ले रही हूँ। अब इसके ऊपर अच्छे से बराबर में मिलाते हुए इसको रखना है और रखने के बाद थोड़ा सा एक्स्ट्रा मैं साइड से मैं ले ली हूँ और ऊपर से भी और नीचे से भी थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेते हुए मैं मेन कपड़े की कटिंग की हूँ। अब ये कटिंग करने के बाद देखिए, अब हमको दोनों को एक साथ अटैच करना है। तो उसके पहले ये जो अस्तर वाले कपड़े पर मैं डिजाइन का जो शेप मैं बनाई हूँ, सबसे पहले उसको मैं कटिंग कर ले रही हूँ। इस तरह से मैं कटिंग कर ली हूँ, देखिए। उसके बाद से मेन कपड़े को भी हम थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखते हुए कटिंग कर लेंगे। अब हम दोनों को एक साथ ज्वाइंट करेंगे। तो पहले मैं इसको खोल ले रही हूँ, ब्लाउज वाला कपड़ा पहले खोल लेना है और इसके ऊपर फिर अस्तर वाले कपड़े को ऐसे रखना है, एकदम सेंटर से सेंटर मिलाते हुए। दोनों साइड एक बराबर कपड़ा होना चाहिए, साइड में भी और नेक वाला जो कपड़ा है एक्स्ट्रा दोनों साइड से बराबर होना चाहिए। एकदम सेंटर में मिला के रखेंगे और उसके बाद से पिन से पहले इसको सेट कर लेना है। देखिए यहाँ मैं पहले पिन से मैं सेट कर ले रही हूँ, फिर मैं सिलाई लगाऊंगी। साइड में भी मैं एक पिन लगा रही हूँ, फिर दूसरे वाले साइड भी मैं एक पिन लगा ले रही हूँ। अब हमको नेक पर सिलाई लगाना है और फिर नीचे कमर में सिलाई लगाना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ नेक पर मैं सिलाई लगा रही हूँ। हाफ इंच का मार्जिन रखते हुए मैं पूरे नेक में मैं सिलाई लगा लूँगी और जिस शेप में मैं कटिंग की हूँ उसी शेप में घुमाते हुए फिर सिलाई लगाना है। अच्छे से फिनिशिंग के साथ पूरे नेक में सिलाई लगा लेना है। मैं यहाँ पूरे नेक में मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब इसके बाद से कमर में सिलाई लगाना है। तो नीचे से एक बराबर कपड़ा छोड़ते हुए फिर हम कमर में सिलाई लगा लेंगे। नीचे भी अस्तर वाला कपड़ा हम हाफ इंच इतना मार्जिन रखेंगे, फिर सिलाई लगाएंगे।
दोनों कपड़े को बराबर में करते हुए सिलाई लगाना है। यहाँ नीचे मैं कमर में भी मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब ये जो नेक पर एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है उसको हम कटिंग करके निकाल देंगे दोनों साइड से ऐसे, और छोटा छोटा कट लगा लेंगे पूरे नेक में। देखिए ऐसे कॉर्नर पे भी लगा लेना है और किनारे किनारे भी लगा लेना है, और नीचे भी ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी कटिंग करके निकाल देना है। उसके बाद से पिन निकालेंगे और साइड से हम इसको पलट कर सीधा कर लेंगे। ये देखिए ऐसे पलट कर हाथ से ही प्रेस कर लेना है अच्छे से। और यहाँ नेक पर एकदम किनारे सिलाई लगाना है। ये सिलाई फिनिशिंग के लिए लगाते हैं। एकदम किनारे किनारे सिलाई लगाना है अच्छे से। जिस शेप में ये डिज़ाइन कटा है उसी शेप में घुमाते हुए कॉर्नर पे भी अच्छे से सिलाई लगाना है। और फिर ऐसे मशीन को ऐसे घुमाते हुए पूरे राउंड में घुमाते हुए सिलाई लगा लेना है। यहाँ मैं नेक पर मैं सिलाई लगा ली हूँ। अब सेम वैसे ही हमको कमर पे भी सिलाई लगाना है, एकदम किनारे ही सिलाई लगाना है कमर पे भी। नीचे के साइड देखिए इस तरह से अस्तर वाला कपड़ा बाहर के साइड ना दिखे, उसको अंदर के साइड दबाते हुए फिर हम सिलाई लगाएंगे। अब नीचे का भी सिलाई लगाने के बाद अब हम साइड से इसको अटैच कर लेंगे, नेट वाले कपड़े को और अस्तर वाले कपड़े को दोनों को एक साथ बराबर में कपड़े को मिलाते हुए सिलाई लगा के दोनों को एक साथ अटैच कर लेना है। दूसरे वाले साइड भी हम वैसे ही कर लेंगे। देखिए इस तरह से दोनों साइड से हम कपड़े को एक बराबर मिलाते हुए अटैच कर लेंगे। अब उसके बाद से जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको कटिंग करके निकाल देना है। दूसरे वाले साइड का भी एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग कर लेना है। अब हम इसमें टक्स का निशान लगाएंगे, तो उसके लिए मैं पहले सेंटर से निशान लगा रही हूँ और फिर जो एक साइड का जो कपड़ा है फिर उसको बीच सेंटर से फोल्ड करके लंबाई में फोर इंच का मैं निशान लगा ली हूँ और फिर मैं वहाँ टक्स लगाई हूँ। दूसरे वाले साइड भी ऐसे ही कर लेंगे, लंबाई में फोर इंच का निशान लगाना है और फिर एक टक्स यहाँ लगा लेना है। दोनों साइड का टक्स मैं लगा ली हूँ। अब इसमें नेक पर मैं लेस लगाऊंगी, तो उसके लिए देखिए मैं ब्लाउज से मैच में लेस ली हूँ, उसको मैं यहाँ नेक पर किनारे रखते हुए फिनिशिंग के साथ मैं अटैच कर रही हूँ। देखिए लेस को भी अच्छे से घुमाते हुए डिजाइन के शेप में फिर अटैच करना है। कॉर्नर पे मैं एक बार लेस में मैं छोटा सा प्लेट्स को डाली हूँ ताकि उसका कॉर्नर अच्छा दिखेगा, इस तरह से देखिए। और फिर दूसरे वाले साइड भी डिजाइन के शेप में लेस को घुमाते हुए अटैच कर लेना है।
अब देखिए जो लेस का दूसरा वाला साइड है, दूसरे वाले साइड भी सिलाई लगा लेना है। इससे लेस की फिनिशिंग अच्छी लगती है। कॉर्नर पे ऐसे घुमाते हुए लेस के दोनों साइड में सिलाई लगा ली हूँ। अब यहाँ मैं लेस भी अटैच कर ली हूँ। अब इसमें डोरी को लगाना है। तो देखिए उसके लिए मैं रेडीमेड डोरी ली हूँ और जो ब्लाउज़ का कपड़ा है नेट वाला, उसी से मैं लटकन बनाऊँगी। तो जो कपड़ा बचा है उसी को मैं ऐसे रेक्टेंगल पीस में मैं कट कर ली हूँ। दो पीस में मैं कट करूँगी और दो पीस में इससे छोटा छोटा मैं कट करूँगी। डबल लटकन में बनाऊँगी। देखिए इस तरह से। सबसे पहले मैं छोटा वाला पीस ली हूँ। छोटा वाला पीस लेना है और फिर छोटा वाला पीस नीचे के साइड पहले ऐसे ट्रायंगल में सिलाई लगा के एक्स्ट्रा कपड़ा कट कर देंगे और पलट लेना है। फिर उससे जो बड़ा वाला कपड़ा है उसके ऊपर रखेंगे। ऐसे देखिए टू इंच का मार्जिन में रखते हुए डोरी में, और फिर मैं दूसरा वाला लटकन में अटैच कर रही हूँ। ऐसे आप दो तीन और भी अटैच कर सकते हैं, मैं यहाँ सिर्फ दो ही अटैच कर रही हूँ। इस तरह से देखिए ये एक साइड का हो गया। फिर दूसरे वाले साइड भी ऐसे ही लटकन को तैयार कर लेना है। पहले छोटा वाला अटैच करना है इसमें और फिर इसके ऊपर बड़ा वाला अटैच कर लेना है। इस तरह से देखिए तो यहाँ मेरा लटकन भी बनके रेडी हो गया है। अब हम इसको ब्लाउज में अटैच कर देंगे। तो ऊपर से मैं थ्री इंच पर निशान लगाई हूँ नीचे के साइड लटकन अटैच करने के लिए। दोनों साइड में निशान लगा ली हूँ और उसी निशान पे चार पांच सिलाई लगाकर लटकन को पक्का कर लेना है। चार पांच सिलाई लगाएंगे। अब ये देखिए ब्लाउज का बैक पार्ट रेडी हो गया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए thank you.